Hello friends, welcome back to my channel Foodsome. आज मैं शेयर करूँगी मटर पनीर पुलाव की रेसिपी। ये पुलाव बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही टेस्टी होता है। ये रेसिपी अगर आपको पसंद आए प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। तो चलिए शुरू करते हैं। मटर पनीर पुलाव बनाने के लिए मैंने लिया है 200 ग्राम पनीर, जिसको मैंने क्यूब्स में काट लिया है। आधा कप मटर लिया है और एक हरी मिर्ची लिया है। ये फ्रोज़न मटर नहीं है, कच्चे मटर है। आप चाहे तो फ्रोज़न वाला भी यूज़ कर सकते हैं। इधर मैंने लिया है 10 से 15 काजू और 10 से 15 किशमिश। गरम मसाला पाउडर वन टीस्पून, नमक लेंगे स्वाद के हिसाब से। मैंने इधर रेगुलर बासमती राइस लिया है, इधर डेढ़ कप राइस है। आप चाहे तो लॉन्ग ग्रेन राइस भी यूज़ कर सकते हैं। खड़े मसाले में मैंने लिया है दो तेज़पत्ता, दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, दो इंच दालचीनी और सात से आठ लौंग। वन टेबल स्पून जीरा लिया है मैंने। यह है चीनी और घी लेंगे टू टेबल स्पून और ऑयल लेंगे टू टेबल स्पून। सबसे पहले कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में टू टेबल स्पून ऑयल गरम कर लेंगे। ऑयल जब अच्छे से गरम हो जाए तभी इसमें पनीर ऐड करेंगे और पनीर को ऑयल में हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इसको चलाते रहेंगे ताकि चारों तरफ़ से पनीर अच्छे से गोल्डन कलर का हो जाए। जब थोड़ा थोड़ा इसमें कलर आने लगे, इधर मेरा पनीर फ्राई हो चुका है। इसको फ्राई करने में पाँच से छः मिनट लगा है। तो अभी इसको कढ़ाई से रिमूव कर लेंगे, अच्छे से तेल को ड्रेन आउट कर ले। इधर मैंने सारे पनीर को निकाल लिया है। अभी इसी ऑयल में आ, काजू और किशमिश को फ्राई कर लेंगे। काजू को मैंने दो टुकड़ों में काट लिया है। इसको भी लो फ्लेम में चलाते हुए फ्राई करेंगे। किशमिश जब अच्छे से फूल जाए उसका मतलब ये फ्राई हो चुका है और काजू में भी थोड़ा थोड़ा कलर आने लगा है। तो इसे भी अभी रिमूव कर लेंगे।
अभी कढ़ाई में जो घी लिया है मैंने टू टेबल स्पून उसे ऐड कर देंगे। आप चाहे तो पूरा ऑयल में भी बना सकते हैं और पूरा घी में भी बना सकते हैं। इसमें अभी खड़े मसाले, तेज़पत्ता, दालचीनी, छोटी इलायची, बड़ी इलायची और लौंग ऐड कर देंगे। इसको तीस मिनट के लिए भून के उसके बाद जीरा ऐड करेंगे। जीरा जल्दी भून जाता है। तो अभी जीरा में थोड़ा सा जब कलर आने लगे, उसका मतलब ये मसाले भून चुका है। तो अभी इसमें हरी मिर्ची और मटर ऐड कर देंगे। हरी मिर्ची चाहे तो आप क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, ज़्यादा तीखा पसंद है तो। अभी इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। इसको ढक देंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट बाद इसको खोलेंगे। देखिए मटर थोड़ा सा फ्राई हो चुका है। अभी इसमें चावल ऐड कर देंगे। चावल को मैंने धो लिया है। अभी चावल डाल के इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। चावल को थोड़ा सा अगर फ्राई कर लेंगे तो चावल ज़्यादा गल नहीं जाता है और पुलाव खिला खिला बनता है। तो इसको पाँच मिनट, पाँच से छः मिनट इसको लो फ्लेम पे भून लें। देखिए मेरा चावल भून चुका है, पूरा पानी इसका सूख चुका है, कढ़ाई में कोई भी पानी नहीं है और चावल का कलर भी थोड़ा सा चेंज हो गया है, वाइटिश दिखने लगा है। तो अभी इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी लेना है, चावल जिस क्वांटिटी का लिया है उसका डबल पानी लेना है। मैंने डेढ़ कप चावल लिया है तो उसके हिसाब से तीन कप पानी लेना है। मैं इधर तीन कप से आधा कप कम पानी यूज़ कर रही हूँ, बाद में अगर चाहिए होगा तो और आधा कप पानी यूज़ करूँगी। पानी का क्वांटिटी चावल टू चावल वेरी करता है तो इस हिसाब से थोड़ा सा पहले कम डाले, लगे तो उसके बाद डाले। इधर मैंने नमक स्वाद अनुसार डाल दिया है, मैंने इधर डेढ़ टीस्पून नमक ऐड किया है। अभी इसमें उबाल आने देंगे, गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे। जितना चावल लेना है उसका डबल पानी चाहिए होता है तो डबल से थोड़ा सा कम ही पहले यूज़ करें, चाहिए होगा तो डबल यूज़ करें। तो इधर इसमें उबाल आ गया है, अभी इसको ढक देंगे और फ्लेम को लो टू मीडियम कर देंगे। इसको पाँच मिनट ढक के पकाएँगे।
पाँच मिनट हो चुका है, अब इसको खोल के देखते हैं। देखिए चावल आधा आधा पक चुका है, पूरा नहीं पका है। अभी इसमें पनीर और काजू और किशमिश ऐड कर देंगे, जिसे कि फ्राई करके रखी थी मैं, और इसको अच्छे से मिला लेंगे चावल के साथ। जब चावल आधा कुक हो तभी इसको ऐड करें। और इसमें थोड़ा सा चीनी भी इस टाइम ऐड कर दें, इससे भी ये खिला खिला रहेगा चावल। और इसमें मैंने गरम मसाला पाउडर डाल दिया है। और मैं थोड़ा सा पानी और डाल रही हूँ। इधर मेरा तीन कप पानी हो गया। तीन कप से थोड़ा सा कम ली थी, अभी तीन कप टोटल डाल दिया पानी। अभी इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर से इसको ढक देंगे पाँच से सात मिनट के लिए। देखिए सात मिनट हो गया है। मैंने बीच बीच में एक बार खोल के इसको थोड़ा सा हिला लिया था नीचे से। ये ये अभी चावल थोड़ा सा और कुक होगा, इसको फिर से पाँच मिनट के लिए ढक देंगे। पाँच मिनट बाद ये देखिए चावल पूरा मेरा बॉयल हो चुका है और ये भी खिला खिला हो गया है। तो अभी इसको करची की मदद से थोड़ा सा नीचे का जो चावल है उसको ऊपर कर दे और इसको पाँच मिनट थोड़ा सा रेस्ट करने दे, ऐसे ही खोल के रखे। उसके बाद चावल पूरा खिला खिला बन जाएगा। आप सर्व कर सकते हैं इसे। ये पुलाव बहुत ही टेस्टी होता है। आप ट्राई करके देखें। और ये रेसिपी अगर आपको पसंद आए, प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ। Thank you.